हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं दो ऐसे कमाल के वर्ड जो आपकी जिंदगी में हर हाल में हर काल में आपको जीत दिलाने के लिए बहुत कारगर साबित होने वाले हैं। यस my dear friends, इस दुनिया में जितने भी अमीर और सफल कामयाब लोग हैं वो किसी भी परिस्थिति में क्विट नहीं करते, किसी भी परिस्थिति में हार नहीं मानते, मैदान नहीं छोड़ते और उनका फोकस कभी भी कमियों पे और कंप्लेंट्स पे नहीं होता। और वो उन सारी कमियों को फोकस किए बगैर सिर्फ इन दो वर्ड्स पे फोकस करते हैं और वो हंड्रेड परसेंट जीतते ही जीतते हैं। कौन से हैं वो दो शब्द? आप इस वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा, आप जानेंगे कि उन दो शब्दों के माध्यम से आप चाहे कितनी भी बुरी हाल हो, कितने भी बुरे कंडीशंस हो, आपकी कंपनी में अगर आप जॉब कर रहे हो, वहां पे रिसेशन चल रहा हो, लोगों को निकाला जा रहा हो, आप कैसे सरवाइव करेंगे। जब ये समझ लीजिए जैसे कोविड का दौर था, लॉकडाउन लगा हुआ था, उस वक्त भी लोगों में हाहाकार मची हुई थी, लेकिन कुछ लोग इस दुनिया में ऐसे थे जो उस वक्त उस दौर में भी कमाल कर रहे थे। क्या वो जादुई दो शब्द हैं जिनकी वजह से आप हर हाल में, हर काल में, हर परिस्थिति में अपने आप को सबसे आगे रख सकते हैं। तो इस वीडियो के दौरान आप जानेंगे, आप समझेंगे, आप सीखेंगे कि मेरे जीवन में मैंने जितने भी प्रोफेशन में मैं गया हूं, जितने भी क्षेत्रों को मैंने चुना है, चाहे वो सेल्स का हो, चाहे इंश्योरेंस का हो, चाहे रिटेल का हो, चाहे होलसेल का हो, चाहे क्रेडिट डिपार्टमेंट हो, चाहे वो बैंकिंग हो, चाहे वो रियल एस्टेट हो और चाहे वो डायरेक्ट सेलिंग हो, जिस भी क्षेत्र में मैं आज तक मैं गया हूं, इन दो शब्दों के माध्यम से हर क्षेत्र में मुझे कामयाबी मिली है। उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो में अंत तक बने रहेंगे और अगर आप इस वीडियो में अंत तक बने रहेंगे तो आप भी हर क्षेत्र में हमेशा सफलता हासिल करेंगे। My dear friends, मेरा नाम Naressh Kumar Saini है, मैं झुंझुनू राजस्थान से बिलोंग करता हूं और पिछले 20 साल से मैं direct selling, insurance, banking, real estate और बहुत सारे क्षेत्रों से मैं जुड़ा हुआ हूं। अभी रिसेंटली मैं 5 सालों से डायरेक्ट सेलिंग में हूं और एट प्रेजेंट मैं एक ब्रेन ट्रेन मिशन में हूं, जहां मैं 1 लाख डायरेक्ट सेलर्स की मदद करना चाहता हूं, 1 लाख महीना अर्न करने में, और ये मेरा मिशन है। अगर आप भी इस मिशन में मेरे साथ, मेरे इस कम्युनिटी में शामिल होना चाहते हैं तो इस सब्सक्राइब बटन को दबाकर आप हमारे साथ हिस्सेदारी कर सकते हैं। चलिए मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताना चाहूंगा कौन से हैं वो दो वर्ड्स जिनकी वजह से मेरी जिंदगी में मुझे हमेशा सफलता मिली और कौन से वो दो शब्द जो इस दुनिया भर में जितने भी कामयाब, सफल और अमीर लोग हैं जो हमेशा फोकस करते हैं अपने जीवन में, उनको लागू करते हैं। पहला पॉसिबिलिटी, दूसरा opportunity. Yes my dear friends, कितने भी बुरे हाल हो कि आपको हमेशा उन दौर में, उन बुरे परिस्थितियों में, हालातों में हार नहीं मानना है, क्विट नहीं करना है, मैदान नहीं छोड़ना है। आपको ये नहीं सोचना है कि अब मैं क्या करूं, आपको ये नहीं सोचना है कि अब मेरे बस की बात नहीं है, आपको ये नहीं सोचना है कि नहीं अब मैं नहीं कर सकता। आपको उस वक्त इन दो शब्दों को याद करना है कि भैया इन बुरे हालातों में भी संभावनाएं क्या है, क्या कुछ अभी भी किया जा सकता है, इस बारे में आपको अपने माइंड को आदेश देना है। आपको कंप्लेनिंग मोड में नहीं जाना है, आपको क्विट करने की सोच में नहीं चले जाना है, आपको हाथ ऊपर करके रोने नहीं लग जाना है, आपको संभावनाएं तलाशनी है, आपको अपने माइंड को आदेश देना, अपने दिमाग को आदेश देना है और आपको संभावनाएं तलाशनी है। दूसरा, आपको अवसर खोजने हैं। देखिए, कोविड के दौर में जब लिकर कंपनीज, कोई आदेश नहीं था कि वो लिकर को सेल कर सकते हैं, यानी कि शराब की फैक्ट्रियों को, शराब की कंपनियों को शराब बेचने का आदेश नहीं था, उस वक्त वो शराब नहीं बेच सकते थे। बहुत सारी कंपनियों ने, बहुत सारी फैक्ट्रियों ने ताले लगा दिए थे, लेकिन कुछ लोग उस वक्त भी ऐसे थे जिन्होंने पॉसिबिलिटीज को देखा, अपॉर्चुनिटीज को समझा और अपनी जो फैक्ट्रियां थी उनको ताला मारने की बजाय उन्हीं फैक्ट्रियों को जो नॉन एसेंशियल प्रोडक्शन कर रही थी उनको एसेंशियल प्रोडक्शन में तब्दील कर दिया। एग्जाम्पल के तौर पे जहां शराब बन रही थी वहां सैनिटाइजर बनना स्टार्ट हो गया। दोनों का जो बेसिक रॉ मटेरियल है वो है अल्कोहल। दोनों को बनाने में अल्कोहल की नीड होती है और देखते ही देखते वो शराब फैक्ट्रियां सैनिटाइजर फैक्ट्री में कन्वर्ट हो गई। बहुत सारे लोगों को रोजगार मिला और बहुत सारे लोगों को अपनी जिंदगी बचाने में एक असेंशियल प्रोडक्ट इजी गोइंग सस्ते दामों में मिलना शुरू हो गया। यस my dear friends, ये है इन दो शब्दों की पावर। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको जरूर वैल्यू मिली होगी। मैंने अपने जीवन में हर क्षेत्र में इन दो शब्दों की वजह से हमेशा कामयाबी हासिल करी है। आप भी इन दो शब्दों को याद रखिए, इनको ब्रह्मास्त्र की तरह अपने जीवन में लागू कीजिए। हमेशा किसी भी हाल में, किसी भी काल में, किसी परिस्थिति में जब आप फंस जाएं तो आपको रोने धोने की बजाय इन दो शब्दों को गौर करना है, उनको उस परिस्थिति में, उन हालातों में फिट करके देखना है कि अब संभावनाएं क्या है, अब अवसर क्या है, उन संभावनाओं पर, उन अवसरों पर काम करना है। हंड्रेड परसेंट आपकी जीत होगी। और जाते जाते इस वीडियो में आखिर में ये कहना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, जिस कमेंट करके बताइए कि आज का ये वीडियो कैसा लगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपनी पूरी टीम के साथ, अपने नेटवर्क के साथ इसको शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much. Be healthy, be wealthy. जय हिंद, वंदे मातरम।